दोस्तों स्वागत करते हैं TechnoticsWorld के एक और फ्रेश कमाल टेक वीडियो में। और दोस्तों यहां पे आज हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों जितनी भी आपने वीएफएक्स इफेक्ट्स देखी होंगी या फिर जितनी भी मूवीज में दोस्तों एडिटिंग देखी होगी, जहां पे हमें बैकग्राउंड यानी पीछे का ये जो पर्दा है ये चेंज करना होता है दोस्तों, पीछे का ये पूरा लुक चेंज करना होता है दोस्तों, वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं एक ग्रीन पर्दे का। अब ऐसा क्यों होता है दोस्तों कि वो जो स्क्रीन होती है, वो जो एक पर्दा होता है वो ग्रीन ही क्यों होता है हमेशा? क्योंकि दोस्तों सारे लोग, सारे यूट्यूबर्स आपको रिकमेंड करते होंगे कि अगर आपको बैकग्राउंड अपना डिटेल चेंज करना है तो आप ग्रीन एक पर्दा खरीद लो। दोस्तों आज देखते हैं इसी वीडियो के बारे में, तो अगर नहीं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो कर लो फटाफट से सब्सक्राइब, क्योंकि हम डेली ऐसे टेक्निकल वीडियोस लेके आते रहते हैं।
They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink.
तो दोस्तों फाइनली जब भी बात होती है दोस्तों वीएफएक्स इफेक्ट की ना, या फिर जब भी दोस्तों वीडियो एडिटिंग की, तो वहां पे हमें अपने बैकग्राउंड को कभी-कभी चेंज करना हो जाता है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। लेकिन दोस्तों जब भी हम अपने बैकग्राउंड को चेंज करते हैं तो पीछे हमें एक स्क्रीन लगाने की जरूरत पड़ती है, यानी एक पर्दा लगाने का जरूरत पड़ता है। दोस्तों मैक्सिमम केसेस में जब भी कोई बड़ी-बड़ी मूवीज जैसे कैप्टन अमेरिका, ये सब मूवीज जैसे शूट होती है दोस्तों, तो वहां पे ग्रीन पर्दे का इस्तेमाल किया जाता है। अब दोस्तों आपको एक बात बता दूं कि वो पर्दा किसी कलर का भी हो सकता है, लेकिन ग्रीन पर्दे को ही पहली प्रायोरिटी क्यों देते हैं दोस्तों? इसका सबसे पहला और सबसे बड़ा रीजन ये है ना कि दोस्तों प्लांट्स और एनिमल्स, यानी एक पौधा और एक इंसान दोस्तों, उन दोनों में सबसे बड़े जो डिफरेंस होती है दोस्तों वो एक चीज का होता है, that is chlorophyll. दोस्तों पौधों में ना क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, इंसान में क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होता है। इसी वजह से जितने भी पेड़ पौधे हैं वो ग्रीन दिखते हैं, वो हरे भरे दिखते हैं, और इंसान हरा भरा नहीं दिखता है। हम लोगों का एक कलर ही अलग होता है हम लोगों के बॉडी का। तो दोस्तों अगर हम ग्रीन पर्दा पीछे लगा दें तो हमारे स्किन टोन से दोस्तों वो पर्दा कभी मैच नहीं करेगा। इसलिए जिस सिस्टम या जिस सॉफ्टवेयर में दोस्तों हम वीडियो एडिटिंग करेंगे वहां पे सॉफ्टवेयर सीधा समझ जाएगा कि ये जो कलर है दोस्तों ये है एक इंसान का, और वो जो कलर है वो इस पर्दा इसके टोन से मैच नहीं कर रहा है। दोस्तों आपने 99% केसेस में देखा होगा कि जब भी ग्रीन पर्दे पे कोई मूवी शूट होती है तो कोई भी इंसान वहां हरा कपड़ा नहीं पहनता है। दोस्तों वो जितनी भी बड़ी-बड़ी हॉलीवुड मूवीज होती हैं वहां पे ग्रीन चीजें नहीं होती हैं। लेकिन दोस्तों अगर, अगर ग्रीन कपड़े में उनकी अगर कभी शूटिंग हुई तो वहां पे उस पीछे के ग्रीन बैकग्राउंड के पर्दे को चेंज करके दोस्तों नीला कर दिया जाता है। जैसे बहुत बार हमने देखा दोस्तों मूवीज में कि ग्रीन कपड़ा अगर कभी यूज कोई कैरेक्टर करता है, कोई बहुत बड़ा कैरेक्टर अगर ग्रीन कपड़ा यूज करता है तो दोस्तों उसकी शूटिंग में फिर ब्लू कपड़ा लगा दिया जाता है, पीछे एक ब्लू पर्दा लगा दिया जाता है। दोस्तों जनरली ये जो स्क्रीन्स होते हैं इनके लगाने का सबसे बड़ा मोटो यही होता है दोस्तों कि हमारे टोन या फिर हमारे कपड़े से या फिर हमारे बॉडी से उसका कलर मैच ना करे।
क्योंकि दोस्तों जब भी हम एडिटिंग करते हैं ना सॉफ्टवेयर में तो हम उस कलर को ही रिमूव कर देते हैं जिसकी वजह से ये पूरा बैकग्राउंड रिमूव हो जाता है। और अगर वो कलर दोस्तों आपके बॉडी से मैच कर गया, अगर ग्रीन पर्दा है, हमने ग्रीन शर्ट पहन लिया, तो दोस्तों ये सब कुछ गायब हो जाएगा और सिर्फ मुंह, सिर्फ मुंह भूत की तरह दिखेगा। दोस्तों इसीलिए एक यही इकलौती रीजन होती है जिसकी वजह से दोस्तों ग्रीन कपड़े को मोस्टली प्रेफर किया जाता है, क्योंकि वो हमारे स्किन टोन से मैच नहीं करते हैं। अब दोस्तों ऐसे में सवाल निकल के आता है ये कि दोस्तों अगर हमें ग्रीन कपड़ा पहनना है तो फिर हमें किसी और रंग का पीछे पर्दा यूज करना पड़ेगा। तो I hope दोस्तों आपको मिल गई होगी जानकारी कि जब भी हम वीएफएक्स इफेक्ट दिखाते हैं या फिर करते हैं वीडियो एडिटिंग, वहां पे दोस्तों हम क्यों यूज करते हैं इसी ग्रीन कपड़े को। तो अगर आया आपको वीडियो पसंद दोस्तों तो फटाफट से कर दो लाइक कमेंट शेयर अपने दोस्तों के साथ और चैनल को भी कर दो सब्सक्राइब दोस्तों, क्योंकि आपको मिल जाए नोटिफिकेशन जैसे ही हम वीडियोस अपलोड करते हैं। और दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात आपसे हमेशा कहता हूं दोस्तों कि आप हमें कमेंट करके जरूर बताया करो दोस्तों कि हमारा वीडियोस आपको कैसा लगता है, क्योंकि दोस्तों जब तक आप नहीं बताओगे तब तक हम अपने वीडियोस में इंप्रूवमेंट नहीं कर सकते। और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि चैनल को अगर करना हो ग्रोथ तो इस वीडियो से अगला वीडियो लाख गुना अच्छा होना चाहिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद एंड बाय बाय।
They said, don't fall, don't forget all the.